बारावंखी जिले में आज सुबा हुई तेजबारिश और ओलावरिष्टी ने आलू किसानों की चिंता बढ़ा दी है एक तो जिले में पहले से ही आलू फसल का कमदाम मिलने से और कोल्ड इस्टोरेज में भंडारन ना होने पर किसान परेशान है किसान को कोल्ड इस्टोर के बाहर ट्रेक्टर टाली पर आलू लात कर कई दिनों तक खड़ा होना पड़ रहा है आज सुबा से अचानक सुरू हुई ओलावरिष्टी और तेज बारिश से किसानों का आलू भीग रहा है कोल्ड इस्टोर के बाहर ट्रेक्टर टाली पर आलू लाद कर खड़े किसान आलू भीगने से परिशान है वहीं खेतों में लगे आलू के धेर भी इस बारिस में भीग गए हैं आलू भीगने से फसल खराब होने का डरहे फिलहाल किसान फसल को बचाने में जुटे हुए हैं बता दें कि 12 की जन्पद में सुक्रवार, सुबा हुई बारिश और ओलावरिष्टी ने किसानों की चिंता बढ़ा दी हैं ग्रामिन अचल में बारिश से फसल परभावित हुई है, बारिश के कारल गाओं के तमाम किसानों की सरसो और आलू की फसल पर परभाव पड़ा है अचानक हुई इस बारिश से आलू की फसल में सबसे अधिक नुकसान की बात कही जा रही है अचानक बारिश और ओलावरिष्टी से आलू की खुदाई रुख गई है खेतों में कटी पड़ी सरसों की फसल को लेकर किसान चिंतित है अब किसान फसल के बचाओ को लेकर तमाम तरहें के परियास कर रहे हैं कोल इस्टोरेक के बाहर टक्टरटाली पर आलू लात कर खड़े किसानों का कहना है कि हम यहां काफी दिनों से खड़े हैं अचानक वोई इस बारिश से हम बरवाद हो गए हैं अब आलू भी सड़ने का डर है वहीं कई किसानों का आलू अभी खेद में पड़ा है जो पूरी तरह से भीव चुका है उसको निकाल पाना भी मुश्किल हो गया है आलू के साथ सरसों गेहूं फसल पूरी तरह से चौपट हो चुकी है जिससे हम सब काफी परिशान है अगर बजार मिलती तो अच्छा भाव मिकता इसे नहीं विका है तो इसलिए पड़ाद पड़ा सड़ रहा सब बेकार हो जा रहा है जिससे यहां पर खड़े हैं अब बारिश भी हो गई है तो क्या करें पूरी तरह से बर्बाद हो गएं पहुंट परेसान हो चुक्त है तो आब पहिस्ते क्या आलू भी घिया कहिए हम फसल नश्ट वहांगी क्या करेंग leuke चैथि कैसे पारन पोसल होगा भाज घर का खर्का चलरत एक घर ला कॉ पर वाला जाने तो क्या करेंगी इसके बाद ग्रेस Signal तो को बरभाध ही हो गए है 3 अजो कुछ उपर वाना करेगा वही होगा